To my channel Smartiee zone. So guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे RBI Assistant के बारे में, जिसकी नोटिफिकेशन इस साल रिलीज़ होनी है और इसी साल आपका यहाँ पर एग्ज़ाम भी कराया जाएगा। तो इस वीडियो में जानेंगे कि कैसे आपको ऑनलाइन प्रिपरेशन स्टार्ट करना है, क्या कुछ आपको करना है, कैसे आपको सिलेक्शन लेना है, कंप्लीट आपको जानकारी दूंगा। ऑल्सो यहाँ पर जो इसकी Merit List है वो कैसे बनती है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहता है आपका, जो आपका कट ऑफ जाता है कितना जाता है मेंस एग्जाम में, कैसे यहाँ पर आपका Merit List तैयार किया जाता है, सब कुछ मैं आपको यहाँ पर डिटेल में बताऊंगा। और नॉर्मलाइजेशन होता है या नहीं होता है, सेक्शनल कट ऑफ है या नहीं, सब कुछ आपको यहाँ पर समझाने वाला हूँ। तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर से करना, उन लोगों के पास शेयर कर देना जो लोग भी यहाँ पर RBI Assistant का तैयारी कर रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं नोटिफिकेशन के बारे में और Merit List के बारे में। तो नोटिफिकेशन आपके इस साल कंफर्म रिलीज़ होने वाली है और जैसे ही आपका यहाँ पर कोरोना वायरस का जो सिचुएशन है थोड़ा अच्छा होगा, आपका यहाँ पर नोटिफिकेशन रिलीज़ हो जाएगा। देखो एक और चीज़ समझ लो कि जो नोटिफिकेशन रिलीज़ होती है आरबीआई की, असिस्टेंट की हो गई या किसी की हो गई, एग्ज़ाम के लिए ज़्यादा टाइम आपको नहीं मिलता, ठीक है। मुश्किल से आपको 30 दिन मिलेगा जैसे ही नोटिफिकेशन रिलीज़ होगा, लास्ट डेट फॉर्म भरने का जो होगा उसके बाद 30 दिनों के अंदर आपका यहाँ पर एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिया जाएगा, ठीक है। तो अभी से ही आपको प्रिपरेशन में लगना होगा, तभी आप इस एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हो। ओके गाइज, तो सबसे पहले यहाँ पर Merit List की बात करते हैं, कैसे यहाँ पर Merit List बनती है और कैसे आपका यहाँ पर कट ऑफ रहता है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर कट ऑफ देखते हैं। सो गाइस, यहाँ पर देख लो जो सिलेक्शन होता है आपका तीन स्टेज में होता है। पहला आपका प्रीलिम्स होता है, दूसरा यहाँ पर मेंस एग्जाम होता है, फिर आपका एलपीटी होता है। प्रीलिम्स एग्जाम को अगर आप क्रैक कर लेते हो, यानी कि प्रीलिम्स एग्जाम का जो कट ऑफ रहता है उसको अगर आप क्लियर करते हो तो आप मेंस एग्जाम के लिए एलिजिबल हो जाते हो। प्रीलिम्स एग्जाम का जो स्कोर है वो यहाँ पर फाइनल Merit List में नहीं जुड़ता, ठीक है। उसके बाद जो आपका मेंस एग्ज़ाम है उसका आप कट ऑफ क्लियर कर लेते हो, इसमें आपके मार्क्स अच्छे होते हैं तो उससे आपका यहाँ पर Merit List भी बनता है, ठीक है। तो जो आपका Merit List है वो डिपेंड करता है आपके मेंस एग्ज़ाम पे। उसके बाद जैसे ही मेंस एग्ज़ाम अगर आप क्वालिफाई कर ले तो आपके नंबर अच्छे रहते हैं, तो आप एलपीटी टेस्ट के लिए जाते हो और जो आपका एलपीटी टेस्ट है उसको क्वालिफाई कर लोगे तो आपका यहाँ पर ज्वाइनिंग का प्रोसेस कराया जाएगा। अब हम एक एक चीज़ को यहाँ पर ध्यान से समझते हैं। पहले आप ये देख लो कि जो आपका प्रीलिम्स एग्जाम होता है वो कितने नंबर का होता है। वो टोटल यहाँ पर 100 नंबर का होता है और यहाँ पर आप देख लो यहाँ पर 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें कि आपका इंग्लिश रहता है, न्यूमेरिकल एबिलिटी रहता है और आपका रीजनिंग रहता है। अब देख सकते हो यहाँ पर जो न्यूमेरिकल एबिलिटी और रीजनिंग रहता है उसमें thirty five, thirty five number के रहते हैं। इंग्लिश आपका यहाँ पर सिर्फ यहाँ पर 30 क्वेश्चन का रहता है। टाइम भी एक घंटा आपको यहाँ पर मिल जाता है। इसमें zero point two five negative marking भी रखा जाता है, ठीक है। एंड गाइस इसमें नॉर्मलाइजेशन भी होता है, जैसे कि आपका हार्डेस्ट शिफ्ट में एग्जाम हो गया तो वहाँ पर आपका मार्क्स क्या होता है, इंक्रीज़ हो जाता है, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर प्रीलिम्स एग्जाम का जो प्रोसेस है वो मैंने आपको बता दिया। इसमें क्या होता है कि मान लो कि अगर आपका एक कट ऑफ आए, जैसे कि कट ऑफ डिसाइड होता है आरबीआई की तरफ से, तो मान लो कि आपका कट ऑफ है यूआर का 90, ठीक है। तो आपने यहाँ पर 91 स्कोर किया या 90 ही स्कोर किया तो आपका सिलेक्शन मेन एग्जाम में हो जाएगा। लेकिन ऐसे भी कुछ लोग होंगे जो 95 लाएंगे, तो 95 लाने से क्या उनको फ़ायदा मिलेगा? तो उनको कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा, क्योंकि मैं आपको बता दूँ इसमें कितने भी मार्क्स लिया हो इसका मार्क्स आपका Merit List में नहीं जुड़ेगा, बस आप यहाँ पर एलिजिबल हो जाओगे मेंस एग्जाम के लिए, ठीक है। तो बस आपको यहाँ पर इसको कट ऑफ क्लियर कर देना है। जैसे आप कट ऑफ क्लियर कर लोगे आप मेंस एग्जाम के लिए एलिजिबल हो जाओगे।
एंड गाइस अगर मेंस एग्जाम की बात करें तो मेंस एग्जाम में क्या होगा कि यहाँ पर टोटल 200 नंबर का एग्जाम होता है, ठीक है। 200 क्वेश्चन भी रहता है, इसमें भी 0.25 नेगेटिव मार्किंग आपकी रहती है और इसी के नंबर के बेसिस पे जो आपका फाइनल Merit List है वो तैयार किया जाएगा, ठीक है। तो मेंस एग्जाम पर आपको फोकस करना है। देखो प्रीलिम्स एग्जाम में क्या है, जो टॉपिक आपका मेंस एग्जाम में रहेगा वही सेम टॉपिक आपका प्रीलिम्स एग्जाम में रहेगा, बट वहाँ पर क्या है, वहाँ पर लेवल ऑफ एग्जाम कम रहेगा, यहाँ पर डीपली क्वेश्चन पूछा जाता है मेन एग्जाम में, यहाँ पर लेवल हाई रहता है, ठीक है। तो अगर आप मेन एग्जाम की तैयारी डायरेक्ट शुरू करते हो तो ऑटोमेटिकली आपका यहाँ पर जो प्रीलिम्स एग्जाम है वो भी शुरू हो जाएगा, उसका प्रिपरेशन भी यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। ये दोनों में यहाँ पर सेम टॉपिक रहने वाला है। तो आप मेंस एग्जाम की ही तैयारी करो, आपका प्रीलिम्स भी कवर हो जाएगा, प्रीलिम्स में अच्छे मार्क्स भी आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो कौन कौन सा सेक्शन है, रीजनिंग, इंग्लिश और न्यूमेरिकल एबिलिटी, ठीक है। ये तीन टॉपिक भी आपका यहाँ पर प्रीलिम्स में है और मेन में भी है। तो बस आपको यहाँ पर इन तीन टॉपिक को पहले फोकस करना है, इसका आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि आपका न्यूमेरिकल एबिलिटी का बेसिक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए। अगर आप बिगनर हो, यानी कि अभी आप स्टार्ट किए हो प्रिपरेशन करना, पहली बार अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम का तैयारी कर रहे हो या आरबीआई में पहले आप फॉर्म भरे हो, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, पहले अपना बेसिक क्लियर करना है। अगर आपका बेसिक क्लियर रहेगा तो ही आप किसी भी एग्जाम को क्रैक कर सकते हो, ठीक है। तो पहले बेसिक क्लियर करो। अगर आप पहले से तैयारी कर रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं, आपका बेसिक ऑलरेडी यहाँ पर क्लियर होगा। बस आपको यहाँ पर अभी एक बार फिर से प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन ज्वाइन करना है, जो भी प्रीवियस ईयर का यहाँ पर क्वेश्चन सबको सॉल्व करना है, और जो आपका यहाँ पर क्रैश कोर्स मैं आपको दे रहा हूँ उसको बस यहाँ पर ज्वाइन करना है, ठीक है। अगर आप बिगनर हो फिर भी आप उस क्रैश कोर्स को जरूर ज्वाइन करना, उसमें सब कुछ ए टू जेड जानकारी आपको देगी, मेंस एग्जाम से लेकर प्रीलिम्स एग्जाम सारा सिलेबस आपको यहाँ पर कंप्लीट कराया जाएगा। सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़ में सारा सिलेबस आपका कंप्लीट हो जाएगा, स्टडी मटेरियल भी आपको मिल जाएगा। सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आप यहाँ पर मेंस एग्जाम और प्रीलिम्स एग्जाम दोनों की तैयारी कंप्लीट कर सकते हो RBI Assistant की, ठीक है। मेरे ऐप पे ये कोर्स अवेलेबल है, इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, वहाँ से जाकर आप इस कोर्स को में इनरोल कर सकते हो गाइस, ठीक है। ठीक है, जो लोग भी यहाँ पर मेंस एग्जाम क्लियर करेंगे वो यहाँ पर एलपीटी के लिए जाएंगे, ठीक है। एलपीटी यानी कि आपका जो लोकल लैंग्वेज होगा, जिस भी स्टेट से आपने फॉर्म भरा होगा उसका लोकल लैंग्वेज आपको आना चाहिए, ठीक है। उसी का टेस्ट आपका होगा वहाँ पर। सो, जैसे कि मान लो एलपीटी में क्या होता है कि जो भी आपका यहाँ पर लोकल स्टेट रहता है, मान लो कि अगर आपने बिहार से फॉर्म भरा तो आपको हिंदी आना चाहिए, अगर आपने वेस्ट बंगाल से फॉर्म भरा तो आपको बंगाली आना चाहिए, ठीक है। वहाँ की लोकल लैंग्वेज आपको लिखने आना चाहिए, स्टडी करना आना चाहिए, ठीक है, पढ़ने आना चाहिए। ये सब अगर आपको यहाँ पर आता है तो आप जो आपका एलपीटी है लोकल लैंग्वेज टेस्ट, उसको भी आप ईजिली क्वालिफाई कर लो, कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाले, ठीक है। तो ये एलपीटी के रिगार्डिंग जानकारी है, मेंस एग्जाम के रिगार्डिंग मैंने आपको जानकारी दे दिया है और कैसे आपको तैयारी करना है वो भी मैंने आपको बता दिया है। अगर आप पहली बार फॉर्म भर रहे हो तो आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत इंपॉर्टेंट है। सो गाइस अभी आपको ऑनलाइन ही तैयारी करना पड़ेगा। जैसे कि आप देख सकते हो कि अभी लॉकडाउन है बहुत सारे स्टेट में, तो वहाँ पर आप कोचिंग में नहीं आ सकते, ठीक है। तो आप ऑनलाइन ही तैयारी अभी से शुरू कर दो, क्योंकि आपका नोटिफिकेशन बहुत ही जल्द आने वाला है। और जो मैंने आपको कोर्स बताया बस आप उसको ज्वाइन करो, आपको यहाँ पर कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़ में। और वहाँ पर जो टीचर होंगे वो R R B P O qualified कर चुके हैं, I B P S P O qualified कर चुके हैं, जो आपको यहाँ पर गाइड करने वाले हैं और आपको पढ़ाने वाले हैं। तो ये है कंप्लीट वीडियो इसके रिगार्डिंग। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से करना अपने दोस्तों में, और अगर चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना गाइस। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.